नाइनटीन सेंचुरी में स्लिडेन और श्वान के द्वारा सेल थियरी प्रपोज की गई और उस समय हमारा जो ऑब्जर्वेशन था वो क्रूड माइक्रोस्कोपिक ऑब्जर्वेशन था। तब से लेके अब तक सेल आर्किटेक्चर और केमिकल एक्टिविटीज़ जो सेल के अंदर होती हैं उन्हें ऑब्जर्व करने के तरीकों में भारी रिवोल्यूशन हुआ है, क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ है। The fundamental similarities are more pronounced at functional level that at the structural level. The following four functions are universal in all living cells. Cell के लिविंग होने के लिए ये फोर फंक्शंस का होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो सेल लिविंग होगा। The first is cells maintain a selective barrier that separates the cell's internal contents from the external environment. और इसके लिए सेल जो है एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन से सराउंडेड होता है। <clears throat> प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल वॉल दोनों सेल को प्रोटेक्ट करते हैं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो कि एक Selective Barrier मेम्ब्रेन है और ये तीन तरह से फंक्शन करती है plasma membrane. Number first, certain molecules pass through the plasma membrane at a slower or higher rate. कुछ मॉलिक्यूल्स धीमी गति से या तेज गति से प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू पास होते हैं, तो इसलिए ये Selective Barrier है। सेकेंड थिंग जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन करती है वो करती है कि कुछ मॉलिक्यूल्स को अपने थ्रू मूव कराती है कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट मीन्स कि कोई चीज़ किसी तरफ कम है और उसको कम से ज़्यादा की तरफ जाना है, जैसे अपहिल टॉस करना है, तो इस काम के लिए वो सेल के अंदर वो लोअर या हायर कंसंट्रेशन मेंटेन कराती है कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट मॉलिक्यूल्स को मूव करा के। और इस कार्य के लिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन को एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, केमिकल एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, और वो केमिकल एनर्जी एटीपी से आती है।
और इस तरह एनर्जी के एक्सपेंडिचर पर जो ये Selective Barrier कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट मॉलिक्यूल्स को फ्लो कराती है, मूव कराती है, उस प्रोसेस को कहा जाता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट। और सेल मेम्ब्रेन को काम करने का जो बैरियर करने का तीसरा तरीका है वो है वेसिकुलर ट्रांसपोर्ट। जब प्लाज्मा मेम्ब्रेन को बल्क में मॉलिक्यूल्स को बाहर से अंदर या अंदर से बाहर भेजना पड़ता है तो उसके लिए वो वेसिकुलर सिस्टम को अडाप्ट करती है। और ये प्रोसेस जो है एंडोसाइटोसिस या एक्सोसाइटोसिस के द्वारा पूरा किया जाता है। एंडोसाइटोसिस में बाहर के मॉलिक्यूल्स, बल्क मॉलिक्यूल्स अंदर आते हैं और एक्सोसाइटोसिस में सेल के अंदर के मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बल्क में बाहर जाते हैं। Eukaryotic cells are compartmentalized at a level of complexity as compared to prokaryotic cells. Prokaryotic cells और यूकैरियोटिक सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में थोड़े से फ़र्क हैं, थोड़े से डिफरेंस हैं केमिकल लेवल पर और स्ट्रक्चरल लेवल पर। बाकी major functions, rest of the major functions दोनों मेम्ब्रेन्स, चाहे वो प्रोकैरियोटिक सेल की हो या यूकैरियोटिक सेल की हो, दोनों सेम करती हैं। कंपार्टमेंटलाइजेशन यूकैरियोटिक सेल में इतना अधिक होता है, इतने अधिक कंपार्टमेंट बन जाते हैं कि वो in the form of endoplasmic reticulum, Golgi complex, lysosome, microbodies, जो कि हेट्रोजीनियस ग्रुप है वेसिकल्स का, ये मेम्ब्रेन वैक्यूल्स बनती हैं। मेम्ब्रेन वैक्यूल्स प्लांट सेल में बनती हैं। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसके सरफेस पर राइबोसोम्स लगे होते हैं और वो राइबोसोम्स जो हैं प्रोटीन सिंथेसिस के साइट बनते हैं। गोल्गी कॉम्प्लेक्स जो कि स्टोरेज और सेक्रीशन का काम करती है, जैसे हमारे घरों में स्टोर हाउसेज होते हैं, उसी तरह से सेल के अंदर जो चीज़ें बनती हैं उसको गोल्गी स्टोर करती है और जहाँ ज़रूरत होती है फिर उसका उसके हिसाब से सेक्रीशन होता है। लाइसोसोम्स जो हैं ये इंट्रासेलुलर डाइजेस्टिव सिस्टम की तरह से काम करते हैं।
जहाँ कहीं भी प्रीफिक्स इंट्रा लग जाए वो समझ समझिए कि विद इन that sphere वो काम हो रहा है। इंट्रा सेलुलर मतलब ये हुआ कि सेल के अंदर वो चीज़ें हैपन हो रही हैं। माइक्रोबॉडीज़ जो कि हेट्रोजीनियस ग्रुप ऑफ वेसिकल्स हैं, they are involved in oxidative pathways. Plant cell में मेम्ब्रेन वैक्यूल्स होती हैं जो कि सिंथेटिक प्रोडक्ट्स को स्टोर करती हैं और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को भी लेती हैं और उसको बाहर करने का काम करती हैं। Plasma membrane physical integrity provide करती है और ये यूकैरियोटिक सेल्स में ये प्रोमिनेंट फंक्शन करती है, लेकिन सेल मेम्ब्रेन का ये फंक्शन थोड़ा सा जाके प्लांट सेल्स में कम कम हो जाता है क्योंकि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर एक सेल वॉल पाई जाती है और वो सेल वॉल बहुत रिजिड होती है, प्लांट सेल्स को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है और इन्वायरमेंटल हैजर्ड से लड़ने की ताकत भी देती है। तो वातावरण के प्रभाव से भी सेल जो है प्रोटेक्टेड हो जाता है। जो सेकेंड बात होती है लिविंग सेल के होने के लिए, cells inherit and transmit genetic materials. Cells living cell होने के लिए ये आवश्यक है, ये कंपलसरी है कि वो genetic material को इनहेरिट करे। इनहेरिटेंस का मतलब होता है कि वो अपने पेरेंट्स से उसके अंदर आए और अपने अंदर से वो अपने ऑफ स्प्रिंग्स को, अपने बच्चों को वो ट्रांसमिट करे। ये चीज़ हो जाती है inheritance and transmission of genetic material. इस, इस कार्य में न्यूक्लियस सेल के अंदर होता है और न्यूक्लियस जो है वो एक इन्वेलप की तरह से होता है, डबल मेम्ब्रेन से इनक्लोज्ड होता है और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होती है उसके आउटर सरफेस पर राइबोसोम्स पाए जाते हैं, स्मॉल ग्रेन्यूल्स होते हैं। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पर एट इंटरवल्स कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जिनको न्यूक्लियर पोर कहते हैं और न्यूक्लियस जो है, न्यूक्लियस के अंदर जो प्रोटोप्लाज्म होता है उसको न्यूक्लियोप्लाज्म कहेंगे या कैरियोप्लाज्म कहेंगे, तो वो कैरियोप्लाज्म या न्यूक्लियोप्लाज्म साइटोप्लाज्म से कम्युनिकेट करता रहता है।
न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम्स होते हैं और ये क्रोमोसोम्स जो होते हैं वो क्रोमेटिन फाइबर्स के कंडेंसेशन से बनते हैं। जो क्रोमोसोम्स डीकंडेंस फॉर्म में होता है तो वो क्रोमेटिन कहा जाता है, और जब क्रोमेटिन एक्सटेंडेड फॉर्म से फिर कंडेंस हो जाता है तो वो क्रोमोसोम बनाता है। न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस भी पाया जाता है और न्यूक्लियोलस जो है वो मैन्युफैक्चरिंग एंड असेंबलिंग बॉडी है राइबोसोम्स के लिए। मतलब राइबोसोम्स का मैन्युफैक्चर और असेंबली दोनों कार्य जो हैं न्यूक्लियोलस करते हैं। एक सेल के अंदर एक न्यूक्लियोलस भी हो सकता है और कई भी हो सकते हैं। जब कई न्यूक्लियोलस की बात कहेंगे तो उसको प्लूरल में कहेंगे न्यूक्लियोलाई। न्यूक्लियोलस सिंगुलर है और न्यूक्लियोलाई प्लूरल है। तो सामान्यतया यूकैरियोटिक सेल्स में कई न्यूक्लियोलाई होती हैं। राइबोसोम्स जो होते हैं वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के मेम-, आउटर मेम्ब्रेन पर होते हैं, न्यूक्लियस के मेम्ब्रेन पर होते हैं और कुछ राइबोसोम्स साइटोप्लाज्म में फ्री भी पाए जाते हैं, फ्रीली स्कैटर्ड होते हैं। ये जो फ्री स्कैटर्ड राइबोसोम्स होते हैं वो भी प्रोटीन सिंथेसिस कराते हैं और वो प्रोटीन फ्री राइबोसोम्स के ऊपर जो बनती है वो सेल के अंदर, वो ट्रांसपोर्ट नहीं होती है सेल के बाहर, वो सेल के अंदर काम आती है। अ, अ, प्रोकैरियोटिक सेल्स में जो क्रोमोसोम होता है वो नेकेड होता है, मतलब वो डीएनए का सिंगल सर्कुलर डीएनए का बना होता है और वो नेकेड होता है। नेकेड होने का ये मतलब हो गया कि वो डीएनए प्रोटीन के साथ एसोसिएशन नहीं करता है, उसमें प्रोटीन एसोसिएटेड नहीं होती है, इसलिए बैक्टीरियल क्रोमोसोम को नेकेड क्रोमोसोम कहा जाता है। वो सिंपल डीएनए होता है, सर्कुलर होता है और वो किसी मेम्ब्रेन से नहीं घिरा होता है। जैसे कि यूकैरियोटिक सेल्स में जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के द्वारा सराउंडेड होते हैं, तो उस तरह से प्रोकैरियोटिक सेल्स के जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो नेकेड होते हैं, उन क्रोमोसोम्स के साथ प्रोटीन्स एसोसिएटेड नहीं होती है, वो सिंगल थ्रेड होते हैं या कई थ्रेड मिलके उलझे हुए स्ट्रक्चर बनाते हैं और वो प्रोटोप्लाज्म या साइटोप्लाज्म से डायरेक्ट कम्युनिकेशन में होते हैं।
राइबोसोम्स, अ, उन, अ, क्रोमोसोम्स को जो प्रोकैरियोटिक सेल्स में पाए जाते हैं, जो उलझा हुआ स्ट्रक्चर बनाते हैं, जिसकी कोई मेम्ब्रेन नहीं होती है, उनको न्यूक्लियाइड कहा जाता है। और इन न्यूक्लियाइड का ऑकेजनल कनेक्शन प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ होता है और उसमें मीजोसोम्स हेल्प करते हैं उस कनेक्शन को करने में और डीएनए के रेप्लिकेशन होने में ये हेल्प करते हैं, अ, रेप्लिकेशन कराते हैं, जिससे कि जब वो प्रोकैरियोटिक सेल डिवाइड करता है तो न्यूली सिंथेसाइज्ड डीएनए और ओल्ड डीएनए दोनों क्लियरली अलग-अलग सेल्स में चले जाते हैं। इस तरह से वो ज-, genetic material का ट्रांसफ़र करते हैं एक सेल से दूसरे, दूसरे सेल में। तो इस तरह से जनरेशन दर जनरेशन, एक जनरेशन के बाद दूसरे जनरेशन, ये इनहेरिटेंस, अ, अ, डीएनए का होता रहता है। डीएनए का हो-, होने का मतलब कि क्रोमोसोमल मटेरियल्स का, अ, इनहेरिटेंस हो रहा है और वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन उसके कैरेक्टर्स जा रहे हैं। मीजोसोम्स की तरह ही उसमें कॉन्ड्रॉइड्स भी होती हैं, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के कॉन्सेंट्रिक मेम्ब्रेन्स होती हैं और बहुत थिकली अरेंज होते हैं। तो इनका दोनों का ये काम बहुत निश्चित तो नहीं है, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि ये दोनों ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन में भी हेल्प करते हैं। जो थर्ड फंक्शन है लिविंग सेल का, cells carry out catalyzed chemical reactions for the synthesis and breakdown of organic molecules. Prokaryotic cell और यूकैरियोटिक सेल में, प्रोकैरियोटिक सेल में जो ये केमिकल रिएक्शंस होते हैं उसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन के इनर सरफेस पर होते हैं, उस पर कुछ ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं और कुछ केमिकल्स होते हैं, एंजाइम्स होते हैं जो कि एनर्जी प्रोडक्शन का कार्य करते हैं। ये इस पूरे प्रोसेस को जिसमें केमिकल रिएक्शंस होते हैं और सिंथेसिस और ब्रेकडाउन होता है, इसको एक टर्म देते हैं मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म कैटाबॉलिज्म भी हो सकता है और एनाबॉलिज्म भी हो सकता है। तो जो हम, हम लोग खा पी के या, अ, ऑर्गेनिज्म जो डाइजेस्ट करते हैं वो साइटोप्लाज्म में रहता है, तो साइटोप्लाज्म में भी उसका ब्रेकडाउन होता है। और साइटोप्ला-, यूकैरियोटिक सेल में साइटोप्लाज्म में जो ब्रेकडाउन होता है फिर वो मटेरियल माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जाता है यूकैरियोटिक सेल्स में। यूकैरियोटिक सेल्स की जो माइटोकॉन्ड्रिया होती है वो सेल के फंक्शनल स्टेटस पर होती है कि किस सेल में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या ज़्यादा होगी और किस सेल में माइटोकॉन्ड्रिया की संख्या कम होगी। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के तरह से ही माइटोकॉन्ड्रिया भी जो है ये डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर की बनी होती है और इसकी जो इनर मेम्ब्रेन है that is thrown in the form of cristae. ये क्रिस्टी के रूप में जाती है, फिंगर लाइक प्रोसेसेस बनाती है और दोनों मेम्ब्रेन के अंदर जो स्पेस वो माइटोकॉन्ड्रिया इनक्लोज करती है उसको कहा जाता है मैट्रिक्स। माइटोकॉन्ड्रिया में कुछ एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए भी पाया जाता है और राइबोसोम्स भी पाए जाते हैं। ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल जो डीएनए होता है ये माइटोकॉन्ड्रिया के लिए सिंथेसिस करता है। राइबोसोम्स के ऊपर भी प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। तो ये जनरेशन दर जनरेशन, एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन, इसका भी इनहेरिटेंस होता रहता है। यूकैरि-, प्रोकैरियोटिक सेल्स में जहाँ पर कि माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होती है वहाँ पर क्लोरोप्लास्ट होता है, जो ऐसे प्लांट सेल्स जो सन एनर्जी को ट्रैप करते हैं और उस एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, वहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया के कंपरेबल स्ट्रक्चर्स क्लोरोप्लास्ट पाए जाते हैं। जैसे माइटोकॉन्ड्रियल डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है, उसी तरह से क्लोरोप्लास्ट माइटोकॉन्ड्रिया से थोड़ा सा बड़ी साइज का होता है और वो भी डबल मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर है। माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन के अंदर एक स्पेस होता है जिसको स्ट्रोमा कहते हैं, और जैसे वो मैट्रिक्स के कंपरेबल है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स के कंपरेबल है। क्लोरोप्लास्ट की जो इनर मेम्ब्रेन है जो कि स्ट्रोमा में है, उसके अंदर भी फोल्डिंग हो जाती है और उस थाइलेक्वाइड उसको कहते हैं, उन थाइलेक्वाइड्स पर ग्रेनुल्स पाए जाते हैं। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन पर ग्रेनुल्स पाए जाते हैं, पार्टिकल्स पाए जाते हैं, उसी तरह से क्लोरोप्लास्ट के अंदर पाए जाने था, वाले थाइलेक्वाइड्स की मेम्ब्रेन पर भी स्मॉल पार्टिकल्स पाए जाते हैं या ग्रेनुल्स पाए जाते हैं। जैसे माइटोकॉन्ड्रिया में जो पार्टिकल्स हैं वो एक्चुअल साइट हैं ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन की, मैक्सिमम एनर्जी वहाँ पर लिबरेट होती है और वो ट्रैप होती है in the form of ATP. उसी तरह से क्लोरोप्लास्ट में भी जो एनर्जी लिबरेट होगी वो एटीपी के फॉर्म में स्टोर हो जाएगी। और ऐसा होता है क्लोरोप्लास्ट जो पाए जाते हैं, कुछ प्रोकैरियोटिक जो सन एनर्जी को ट्रैप करते हैं और कुछ यूकैरियोटिक प्लांट सेल्स में इस तरह से होते हैं। Mitochondria, chloroplast, cytoplasm and membrane particles. Prokaryotic cells में जो इनर मेम्ब्रेन साइड है, जो पैर प्रोकैरियोटिक सेल को सराउंड करते हुए इनर मेम्ब्रेन है, उसके इनर साइड पर कुछ पार्टिकल्स पाए जाते हैं और वो उसी तरह का फंक्शन करते हैं जैसे माइटोकॉन्ड्रियल इनर मेम्ब्रेन पर पार्टिकल्स जो फंक्शन करते हैं एटीपी फॉर्मेशन का, उसी तरह से प्रोकैरियोटिक सेल के मेम्ब्रेन के अंदर पाए जाने वाले जो पार्टिकल्स होते हैं उसी तरह से एनर्जी का प्रोडक्शन करते हैं और एटीपी फॉर्म में होती है। हम किसी भी तरह की एनर्जी को जब तक एटीपी फॉर्म में नहीं कन्वर्ट करेंगे कोई भी ऑर्गेनिज्म, तब तक वो ऑर्गेनिज्म उस एनर्जी को यूटिलाइज नहीं कर सकता है। तो इस तरह से प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स में मेटाबॉलिज्म होता है और डिग्रेडेशन होता है जो बॉडी के लिए अनवांटेड मटेरियल्स हैं, वो भी डिग्रेड किया जाता है एंजाइमेटिकली और वो बॉडी से एलिमिनेट होता है। जो फो, फोर्थ थिंग है सेल को लिविंग होने के लिए, वो है cells manifest several types of motility. Cells जो होते हैं वो मोटिलिटी करते हैं और उस मोटिलिटी के लिए, मोटाइल होने के लिए सेल सेल को एक जगह से दूसरे जगह जाना या सेल के अंदर ही चीज़ों को मूव करने के लिए सीलिया और फ्लैजला होते हैं। प्रोकैरियोटिक सेल्स में सीलिया और फ्लैजला पाए जाते हैं। ये सीलिया और फ्लैजला ये बहुत सिंपल होते हैं, लेकिन यूकैरियोटिक सेल्स के जो सीलिया और फ्लैजला होते हैं वो सिंपल नहीं होते, वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होते हैं और वो nine plus two, nine pairs of hollow tubules surrounding two central tubules. और ये ट्यूब्यूल्स जो हैं ये सराउंड करते हैं और ये उसके कंपैरिजन में ये थिक होता है, लॉन्ग होता है और अपना फंक्शन दोनों के करीब करीब करने करने का काम एक ही होता है। दोनों का काम मोटिलिटी ही प्रोवाइड करना होता है। इनके अलावा सीलिया और फ्लैजला के अलावा सेल्स के अंदर माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं जो कि सीलिया और फ्लैजला के कंपेरिजन में 25 से लगा के 50 टाइम्स थिकर होते हैं। माइक्रोफिलामेंट्स होते हैं। ये माइक्रोट्यूब्यूल्स जो हैं ये साइटोस्केलेटन बनाते हैं, स्पिंडल अपरेटस बनाने के में हेल्पफुल होते हैं और ये क्रोमोसोम्स को माइटोटिक स्पिंडल पर मूव कराते हैं। उसके सहारे चीज़ें मूव करती हैं। क्योंकि ये यूकैरियोटिक सेल्स जो होते हैं वो कंपार्टमेंटलाइज्ड होते हैं, कंपार्टमेंट्स में बटे होते हैं, इसलिए चीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह जाने में थोड़ी असुविधा का सामना करना पड़ता है। तो माइक्रोट्यूब्यूल्स उस काम में सेल्स को हेल्प करते हैं और वो थिंग्स को, चीज़ों को मूव कराते हैं एक जगह से दूसरी जगह। प्रोकैरियोटिक सेल्स एक सिंपल केबिन की तरह से होते हैं और सिंपल केबिन में जैसे हम एक सिंपल केबिन में रहते हैं, उसी में खाना, उसी में सोना, उसी में टीवी देखना होता है, तो चीज़ें बड़े जल्दी से उसमें हो जाती हैं। लेकिन यूकैरियोटिक सेल्स कंपार्टमेंटलाइज्ड होता है, जिसकी वजह से जो थिंग्स हैं वो एक जगह से दूसरे जगह आसानी से नहीं जा पाती हैं। तो उसमें ये स्पिंडल फॉर्मेशन में हेल्प करता है, क्रोमोसोम्स को मूव कराता है। दूसरे तरह का जो वो ट्यूब्यूल होता है उनको माइक्रोफिलामेंट्स कहते हैं और इसका जो डायमीटर होता है सिक्स एन एम होता है और ये जो है साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। साइटो सेल्स के अंदर जो साइटोप्लाज्मिक मूवमेंट होता है उसको ये मूवमेंट कराता है और अमीबॉइड मूवमेंट्स कराता है। अमीबॉइड मूवमेंट्स की तरह से सेल्स एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। बॉडी के अंदर यूकैरियोटिक सेल में सेल का मूवमेंट भी होता है, तो उसमें ये हेल्प हेल्पफुल हैं साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग और यूग्लेनॉइड मूवमेंट के लिए। फिर थर्ड टाइप का जो फिलामेंट होता है उसको इंटरमीडिएट फिलामेंट्स कहते हैं। इसकी साइज सिक्स एन एम होती है और ये इन दोनों के बीच का होता है, इसका सेवन है, तो इन दोनों के बीच का इसका डायमेंशन है और ये भी जो है सेल के स्वरूप को बनाए रखने में, आ, सेल की इंटीग्रिटी बनाए रखने में, कोलैप्स होने से बचाने में ये तीनों तरह के जो फिलामेंट्स हैं वो हेल्पफुल होते हैं। इन तीनों ट्यूब फिलामेंट्स को मिला के साइटोस्केलेटन भी कहा जाता है। आगे के क्लासेस में हम लोग डिटेल में इन चीज़ों को पढ़ेंगे।
एक बात और आपको बतानी है कि ये जो फोर फंक्शंस हैं, cells maintain a selective barrier that separates the cells internal content from the external environment. Second, cells inherit and transmit genetic material. Cells carry out catalyzed chemical reactions for the synthesis and breakdown of organic molecules, और cells manifest several types of motility. ये लिविंग सेल्स के लिए चारों चीज़ों का होना ज़रूरी है। अब थोड़ी सी डिफ़िकल्टी आती है वायरसेस के लिए। वायरसेस आउटसाइड नॉन लिविंग हैं और inside organism they are living. वो ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। इन चारों कंडीशंस में से वायरसेस के पास सिर्फ एक कंडीशन है कि वो genetic material अपने पास रखते हैं, genetic material रखते हैं। बाकी तीनों कंडीशंस वायरसेस में नहीं मिलती हैं। न उन Selective Barrier है उनके पास, न वो इस तरह का मेटाबॉलिज्म करते हैं, वो अपने होस्ट से लेते हैं, ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं, और नहीं वो उनका मूवमेंट होता है। इसलिए वायरसेस को सेल की कैटेगरी में रखना मुश्किल हो जाता है। इसकी बड़ी इंटरमीडिएट, वायरसेस की पोजीशन बड़ी इंटरमीडिएट हो जाती है, इसलिए वायरसेस को हम सेल की डिफिनीशन में नहीं रख सकते हैं। तो इस थोड़े से डिस्कशन से हम लोगों ने सेल थियरी जाना और सेल के, लिविंग सेल के क्या फंक्शन होने चाहिए वो जाना। इस सेल थियरी उन्नीसवीं शताब्दी में प्रपोज हुई थी, लेकिन उसकी प्रासंगिकता आज भी बनी हुई है, जबकि उस समय हमारे पास क्रूड माइक्रोस्कोप था और हमारे पास साइंटिफिक डाटा, केमिकल एनालिसिस, ये सब चीज़ें डेवलप नहीं हुई थी। फिर भी आज के भी रेफरेंस में वो सेल थियरी वैल्यूएबल है। Thank you.